आइस पॉल क्या होता है आइस का गुला होता है या क्या होता है उसमें फेस्ट में ग्लो आएगा सब परिशानी दूर भग जाएगा कि इसे जानते हैं हाई आइस विल्गम बैक टू माई चैनल बर्षा बीटी अन लाइफस्टाइल तो फ्रेंड कैसे हैं आप सब भगवान की कुर्शा हुए आप सब चंगे वहले हो तो चलिए आज हम बात करेंगे आइस पॉल आखिर यह आइस पॉल होता क्या है यह कितना काम करता है फेस के ल लिशन कीजिए जो उनको भी बता चले तो चलिए आइस पॉल होता क्या है मैं आपको पहले आईस पॉल दिखती हूं हमात सूचिए का आइस पॉल मतलब आईस का गोला है इसका टुकड़ ऐसे मत सूचिए तो चलिए हम आपको दिखादे आइस तहिन हो फरन्स यह हैै असल यह मेजिक कमाल है, मतलब की मेजिक का बॉल है, देखे कितना सुन्दर दिखता है ना, जितना सुन्दर यह दिखता है उसका काम भी उतना अच्छा है, तो यह क्या काम हम लोग का करता है, यह हम लोग का जो रिंकल्स बगर आता है, आग के नीचे काला पॉन आता है, फिर जि और बहुत चीज यह काम करते हैं, जैसे कि ठखाबन हो, हम लोग का मतलब ठख जाते हैं बहुत काम करकरके और जो लोग अपिस काम करते हैं, कउम्पुरें कहाम करते हैं, तो यह जो बॉले बहुत रिलाक्स देख आपको और उसके बाद जो हम थ्रेडिंग करते हैं तो तुरंदी यह बहुत नहीं लगाते कैसे हैं चलिए हम आपको आज दिखाते हैं तो प्रेंड्स यह बहुत अच्छा चीज देखिए और हम इसको केसे लगाएंगे पहले तो आपको फेस को साप कर लिजेगा और साफ करने के बाद कोई भी इसे ही आपको इसको मत खुमाएए आपको भी जेल लीजिए जैसे आलोवरा जेल हुआ शीरम हुआ या कोई भी मेसेश क्रीम हुआ आप ले सकते हैं देखिए लगाना का तरीका मैं आपको दिखाती हूँ मैं यह पपया जेली हूँ तो इसे ही लगा दीजिएगा और जिनको आय के निचे ज्यादा प्रोब्लेम में काला पड़ गया है कि फ्रपिनेस हो गया है तो उसको यहां लगा देगे और जिनका जो लाइन है यहां पर ओभी कर सकते हैं देखिए इसे लगा देंगे तो यह लगाने के बाद हम क्या करेंगे उसको इसे ही मत भूमाए इसे लगाने के बाद इसको थोड़ा देंगे इससे इसे मत देंगे इंगे शरुमा There you know पूरा मतलब कि आप जब ठक जाते हैं फेस का कोई ठकाबन हो यह दूर बगाता है तेकि इसे हिला देंगे फिर दोनों हांस्तों से इसे राउंड राउंड घुमाएए आएके नीचे कोई प्रॉब्लम हो तो इसे किजिए और रशाय कि फाल करके थकावन हो यह बहुत ठंड लगता है बहुत अराम लगता है बहुत सारा गलो डेता है इसे किजिए जिनका रिंकल्स विगरा हुआ है इसको इसे किजिए और आय के पास ऐसे ही गोला करकर रॉंड रॉंड गुमाये ऐ है बस एसे पांच-दस मिनिट आप कर दीजिए और इसको ऐसे खुला मत छोड़िए जब भी आप कर लेंगे ना उसके बाद इसको क्या करेंगे साफ करके साफ करके उसको रखिए देखिए हफते में एक बार किजिए कि आपको रेगुलार बैसिस में कि मतलब कि आय क्या प्रोब्लम है आप इसमें काम करते हैं तो आने के बाद में इसमें करने से बहुत ही रहात देगा बहुत अच्छा लगेगा तो फरन वीडियो कैसा लगा अग कर लिजिए तरह तो फिर मिलोंगी नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए टिल दें टेक कर बावास